दो दिन पहले श्री हनुमान जी के चरित्र के बारे में आपके सामने ये बताया गया था, ये बात रखी गई थी कि हनुमान जी को बुद्धिमताम वरिष्ठम क्यों कहा जाता है। हनुमान जी वेद वेदांग के जानने वाले हैं, वेद के तत्व को, धर्म के तत्व को जानते हैं, उनकी भाषा का उच्चारण कैसा है, उनके मुखमंडल के हाव भाव कैसे हैं, जिसको कि आजकल हम बॉडी लैंग्वेज कह देते हैं। भगवान श्री राम इतने इंप्रेस हुए, इतने प्रभावित हुए हनुमान जी से कि लक्ष्मण जी से बोलने लगे कि जिस सुग्रीव के पास ऐसा दूत हो, उसके लिए इस विश्व में किसी पर भी विजय प्राप्त करना असंभव नहीं। ऐसे हनुमान जी ने अपनी वर्बल और नॉन वर्बल लैंग्वेज, मौखिक भाषा और शारीरिक हाव भाव से ऐसे अपने आप को प्रस्तुत किया। इसी कारण उनको बुद्धिमताम वरिष्ठम कहा जाता है। बुद्धिमानों में श्रेष्ठ हैं, भक्तों में श्रेष्ठ तो हैं ही, वो तो हम सब जानते ही हैं, लेकिन बुद्धिमताम वरिष्ठम भी हैं। अब उनकी बुद्धिमताम वरिष्ठम के कुछ और पहलू आपके सामने रखने का प्रयास करूँगा। दो दिन पहले कथा को जहाँ विराम दिया था, हनुमान जी भगवान श्री राम से मिलते हैं और अपने दैन्य भाव को अपने प्रभु के इष्ट देव के समक्ष प्रकट प्रकट करते हैं। क्या कहते हुए, एक मैं मंद मोह बस कुटल हृदय अज्ञान, पुनि प्रभु मोहि बिसारे दीन बंधु भगवान। ये कहकर अपनी अज्ञता का, अपने छोटेपन का, अपने दैन्य भाव का प्रस्तुतिकरण करते हैं अपने इष्ट देव के आगे। तत्पश्चात वो भगवान श्री राम के चरणों में सदा सर्वदा के लिए अपने जीवन को समर्पित कर देते हैं, जैसा कि हम उनके चरित्र में रामायण में देखते हैं कि एक बार उन्होंने भगवान श्री राम के चरणों का आश्रय लिया तो उसके पश्चात उन्होंने छोड़ा नहीं, भगवान के चरणों को उन्होंने छोड़ा नहीं, और ना ही तो भगवान ने कभी उनको आज्ञा दी अपने चरणों से दूर होने की या जाने की। ये प्रसंग भी आता है, अब संदर्भवश आपको बता देता हूं कि अयोध्या पहुँचने के बाद रावण वध और माता सीता की पुनः प्राप्ति के पश्चात जब अयोध्या में भगवान श्री राम श्री सीता जी के साथ राज्य अभिषेक होने के पश्चात कुछ समय बीत जाता है, छह एक महीने बीत बीत जाते हैं तो अपने सभी अनुचरों को जो कि अलग अलग देशों से आए हैं, वानरों को, विभीषण को एक एक करके विदा करने लगते हैं। हनुमान जी को विदा होने के लिए, जाने के लिए नहीं कहते। क्या कहते हैं वहाँ पे, तुम सब लोग अपने अपने घरों को जाओ, तुम सब लोग अपने अपने घरों को जाओ, ऐसा बोलते देते हैं भगवान। अब हनुमान जी का तो कोई घर ही नहीं, उनका घर क्या है? घर क्या अर्थ क्या रहता है यहाँ पे? कोई बिल्डिंग का नाम घर नहीं होता। हाँ, बिल्डिंग भी होती है घर की, ऐसी बात नहीं, अधिकतर ऐसा देखा जाता है। लेकिन घर का अर्थ अपने अपने घर जाओ का अर्थ जहाँ जहाँ तुम्हारा आश्रय स्थान है वहाँ जाओ, जिस जिस स्थान का तुम्हें आश्रय है तुम वहाँ जाओ, ऐसा बोलते हैं अपने अनुचरों को, विभीषण और अन्य वानरों को और अन्य असुरों को। विभीषण के साथ कुछ और भी असुर लोग आए थे, राक्षस राज विभीषण के संग, और वानर भी आए थे, सुग्रीव वहाँ थे, अंगद थे, हनुमान आदि, और भी वानर वहाँ पर उनके सामने ऋक्षराज जामवान आदि उपस्थित थे। अब जिसका घर प्रभु के चरण हैं, जिसका आश्रय प्रभु के चरण हैं, वो प्रभु के चरणों को छोड़ के कहाँ जाएगा? इसलिए हनुमान जी की ये भावना है, विशुद्ध भक्ति, अनन्य भक्ति, विशुद्ध भक्ति। किसका आश्रय है? हमें आश्रय है अपने घर का, अपने बल का, अपने मित्र सगे संबंधी, उनका आश्रय हम स्वीकार किए रहते हैं। अपने बुद्धि बल का आश्रय स्वीकार किए रहते हैं। बुद्धि होना कोई बुरी बात नहीं, अभी तो बहुत अच्छा है। हनुमान जी बुद्धि बताम वरिष्ठम है, लेकिन उन्होंने अपनी बुद्धि का आश्रय नहीं ले रखा। अंतर ये है, बुद्धि का, ज्ञान का कोई नुकसान नहीं होगा अगर हम उसका अभिमान ना करें तो, अपितु उसके तो लाभ ही लाभ हैं। मानव जीवन में ही हम बुद्धि योग की प्राप्ति कर सकते हैं, इसमें कोई संशय नहीं। और हनुमान जी को बुद्धि योग प्राप्त है, ये बात भी मैंने आपके सामने कुछ दिन पहले रखी। तो बुद्धि होना, ज्ञान होना, वेदज्ञ होना, तत्वज्ञ होना, ये तो भक्ति के लिए अत्यंत लाभकारी और अत्यंत सहयोगी तत्व हैं मेरी दृष्टि से। परंतु जब इन सब गुणों को तिरस्कृत दृष्टि से देखा जाता है, उसका कारण यही रहता है, उसमें इन गुणों का कोई दोष नहीं है, लेकिन ये सब गुण दोषमय तब बन जाते हैं जब हम इनका आश्रय लेने लगते हैं, आश्रय लेने लगते हैं।
हनुमान जी के पास बहुत बाहुबल है, हनुमान जी के पास अपार बुद्धि बल है, बुद्धिमताम वरिष्ठम है, बाहुबल तो हम सब जानते हैं। कनक भूदरा कार शरीरा और लंका के युद्ध में राक्षसों के साथ युद्ध हुआ जो उन्होंने अपना अपार बल दिखाया वहाँ पर। अन्य अन्य वानरों में भी बहुत बल था, अंगद में कम बल नहीं था, सुग्रीव में कम बल नहीं था, और हनुमान जी तो सौ योजन का समुद्र लांग गए। तो बल है, भक्त में बल है, भक्त में बुद्धि है, लेकिन भक्त को अपने बल का, अपने बुद्धि का आश्रय नहीं है, अपने ज्ञान का, अपने किसी कला विशेष का, अपने किसी कौशल विशेष का आश्रय नहीं है। भक्त को आश्रय है तो केवल और केवल प्रभु चरणों का, और किसी का नहीं। अगर प्रभु चरणों के इतर कोई और आश्रय है तो अब भक्त, अभी तक भक्ति परिपक्व नहीं हुई, ऐसा समझ लेना चाहिए। अगर हमारे मन में अब भी संसार के अन्य अन्य आश्रय हैं, आश्रय का अवलंब है, धन का, बल का, शारीरिक बल का, बुद्धिक बल का, अपने मित्र संबंधी नातों का, अगर इनका आश्रय हम स्वीकार किए हुए हैं तो इसका अर्थ केवल और केवल यही है कि अभी तक हमने उस परम प्रकाशक का, उस परम पिता परमात्मा के आश्रय को पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं किया। अगर उसके आश्रय आश्रय को, उसके आश्रय को पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं किया, उसका अर्थ यही है अभी तक हमारी भक्ति परिपक्व नहीं हुई। हमने उस परम तत्व को अभी अच्छे से समझा नहीं, जाना नहीं, पहचाना नहीं। अगर उस परम तत्व को, अपने इष्ट देव की सच्चिदानंद स्वरूप को अगर हमने थोड़ा बहुत भी जाना पहचाना समझा होता तो हम इस जगत के आश्रयों की तरफ देखना बंद कर चुके होते। आश्रय लें या नहीं लें, ऐसा तो मन में भाव ही नहीं आता। ये सब आश्रय निरर्थक लगने लगते। अगर हमने उस सच्चिदानंद परम घन, जिसको कि वेद ब्रह्म कहते हैं, रामायण राम कहती है, भागवत श्री कृष्ण तत्व कहते हैं, और जिसको दुर्गा सप्तशती और देवी भागवत अहम ब्रह्म स्वरूपनी जिसको दुर्गा कहा जाता है, अगर उस तत्व को हमने पहचाना होता तो इस संसार के अन्य अन्य आश्रयों का हम अवलंब नहीं लेते, सहारे न ढूंढते फिरते इस जगत के। हनुमान जी को घर नहीं भेजा भगवान राम ने अयोध्या से, बाकी सबको भेज दिया, विभीषण को भेज दिया, सुग्रीव को भेज दिया, अंगद को भी भेज दिया। हालाँकि अंगद के साथ थोड़ा वार्तालाप हुआ, लेकिन उसके अभी डिटेल में यहाँ नहीं जाऊँगा। तो वहाँ पर हनुमान जी को उन्होंने घर जाने के लिए नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? सब सब कहा, सब घर जाओ। हनुमान जी भी वहीं खड़े थे, वहीं पर थे, प्रभु के श्री चरणों में ही उपस्थित थे। जब कहा, सब घर जाओ और सब घर जाने लगे, दुखी होकर भगवान को छोड़कर जाने का किसी का मन नहीं था, परंतु दुखी होकर घर जाने लगे। अंगद जी ने कुछ आनाकानी की, लेकिन भगवान ने उनको भी भेज दिया। लेकिन हनुमान जी जानते थे और भगवान भी जानते थे, भगवान श्री राम भी जानते थे क्या कि सब अपने अपने घर जाओ, ये बात हनुमान जी पर एप्लीकेबल नहीं है, not applicable. ये बात हनुमान जी पर लागू नहीं होती। क्यों? क्योंकि उनका जो घर है क्या है, उनका आश्रय स्थान क्या है? और, और लोगों को तो विभीषण आदि को, सुग्रीव अंगद आदि को तो आश्रय है और आश्रय है, उनका अपना राज्य है, अपना परिवार है, धन संपदा है अपार। सुग्रीव की भी, विभीषण की भी, अन्य अन्य वानरों की भी। लेकिन हनुमान जी के पास क्या है? हनुमान जी को किसका आश्रय है? केवल और केवल प्रभु चरणों का। तो जब सब अपने अपने घर जाने लगे, हनुमान जी तो केवल हाथ जोड़े भगवान के समक्ष खड़े हैं, बिना किसी चिंता के। उनके माइंड में ये क्रॉस ही नहीं किया कि मुझे कहीं जाना है कि नहीं जाना है, क्योंकि उनको पता है उनका आश्रय स्थान क्या है, प्रभु के श्री चरण। और जो प्रभु के श्री चरण है, जिनका घर है, वो प्रभु को छोड़ के जाएगा कहाँ? जा ही नहीं सकता, कोई और घर ही नहीं है। इसलिए हनुमान जी हमारे लिए आइडियल डिवोटी हैं, आदर्श भक्त हैं। अनन्य भक्ति क्या होती है? अनन्य भक्ति का स्वरूप क्या है? क्रियान्वित रूप क्या है? बातें करने को तो कर सकते हैं, कैसी होनी चाहिए। अनन्य भक्ति के तत्व को हम प्रकाशित कर सकते हैं वाणी से, शब्द से, लेकिन उसका क्रियान्वित रूप क्या है वो हमें हनुमान जी के चरित्र में ही देखने को मिलता है। तो ऐसे हनुमान जी जिनका घर केवल और केवल श्री रामचरण है, अब वो जाते हैं कहाँ? लंका में। लंका जाने से पहले भी कुछ ऐसे चरित्र प्रस्तुत करते हैं जिससे हमें ये ज्ञात होता है कि हनुमान जी भगवान को इतने प्रिय क्यों हैं। हनुमान जी की प्रार्थना से भगवान ने सुग्रीव से मित्रता की, ये हम जानते हैं। और सुग्रीव की रक्षा के हेतु, सुग्रीव के कष्ट निवारण के हेतु उन्होंने बाली का वध भी किया।
परंतु उसके बाद क्या हुआ? सुग्रीव को राज्य प्राप्त हुआ और राज्य प्राप्ति के पश्चात भोग विलास में वो इतना तल्लीन हो गया सुग्रीव कि राम काज को उसने भुला दिया। क्या हनुमान जी भूले? नहीं, हनुमान जी नहीं भूले। हनुमान जी की तो सतत राम कार्य का ध्यान था, इसलिए वो आदर्श भक्त हैं। आदर्श भक्त इसलिए हैं, सुग्रीव भी राम भक्त हैं, इसमें कोई संशय नहीं। सुग्रीव भी राम को प्रिय हैं, लेकिन सुग्रीव की वो प्रतिष्ठा नहीं है जो हनुमान जी की है। और इसका कारण क्या है? कोई पार्शियलिटी है भगवान राम ने कि कोई फेवरेटिज्म किया है यहाँ पर कि ये मुझे ज्यादा प्रिय है और ये कम प्रिय है? नहीं, भगवान के यहाँ कोई पार्शियलिटी, भेदभाव नहीं है, कोई फेवरेटिज्म नहीं है, कोई ज्यादा प्रिय है और कम प्रिय, ऐसी बात नहीं। हाँ, लेकिन जो जितना मन लगाएगा भगवान में, भगवान भी उसमें उतना ही मन लगाते हैं। सुग्रीव ने मन लगाया कहाँ? भोग विलास ऐश्वर्य में भगवान के कार्य को भूल गया, राम काज को भूल गया। हनुमान जी चिंता कर रहे हैं कि सुग्रीव को किसी प्रकार चेताया जाए, बताया जाए कि सुग्रीव, तूने भगवान श्री राम से कोई क्या किया था, वचन दिया था, उनको मित्रता करते हुए कहा था कि हम सीता को खोज लेंगे, आप इस बात की चिंता मत कीजिए। राज्य प्राप्ति के बाद भोग विलास में उन्मत्त होकर सुग्रीव इस बात को भूल गया। हनुमान जी नहीं भूले। क्यों? हनुमान जी को भोग ऐश्वर्य से कोई मतलब नहीं है। भक्त किसी भी प्रकार के भोग ऐश्वर्य को अपने लिए नहीं स्वीकार करता। भक्त विरक्त ही हो सकता है। जो विरक्त नहीं है वो भक्त नहीं हो सकता। वैराग्यवान ही भक्ति का मार्ग अपना सकता है। जो भोगी है, विलासी है, सुग्रीव सरीखा धन प्राप्ति के पश्चात, राज्य प्राप्ति के पश्चात जो भोग विलास में अपने मन को रमा देता है, वो भक्ति के मार्ग पर कैसे अग्रसर होगा? उसकी भक्त के रूप में कैसे प्रतिष्ठा होगी? उसे भगवत प्राप्ति किस प्रकार होगी? विचार करें। हनुमान जी ने सुग्रीव को चेताया कि तुम काम भूल गए, अपना वचन भूल गए। भगवान राम ने जो तुम्हें काम दिया था वो तुम भूल गए, अपना वचन भूल गए, इसलिए अब सजग हो जाओ। हनुमान जी ने सब वानरों को भी एकत्रित कर लिया। सुग्रीव जी जब तक अपने भोग विलास की हाँ माइंड से, बुद्धि से बाहर आए, तब तक हनुमान जी ने सब वानरों को एकत्रित कर लिया था।
इतने में लक्ष्मण जी भी आए और फिर सब भगवान श्री राम के पास जाते हैं और भगवान श्री राम जानते हैं कि हनुमान जी ही सीता अन्वेषण में, सीता जी की खोज में ये सफल होंगे। उनको अपनी मुद्रिका देते हैं। मुद्रिका देते हैं क्यों? ताकि सीता जी को, माता सीता को ये आश्वासन मिल जाए कि ये सही में रामदूत हैं और राम भक्त हैं। ये नीति शास्त्र की और राजतंत्र की ये एक, ये परंपरा रही है। परंपरा क्या? कि कोई इस प्रकार की वस्तु का आदान प्रदान किया जाए जिसमें किसी भी प्रकार का संदेह ना रहे। असंदिग्धम। जो भाषा का प्रयोग हो जहाँ जहाँ भाषा असंदिग्ध होनी चाहिए, वहाँ असंदिग्ध हो और भाषा के साथ साथ जिसका हाँ जो विचारों का आदान प्रदान है, उसमें भी किसी प्रकार की संदिग्धता ना हो, संशय ना रहे किसी प्रकार का। सीता जी को इसलिए उन्होंने अपने हाथ की मुद्रिका दे दी, अंगूठी दे दी भगवान ने हनुमान जी को। और सौ योजन समुद्र लांघने का प्रश्न जब आया तो जामवंत जी ने उनको, ऋक्षराज जामवान ने उनको बता दिया। क्या बताया? जो बल वो खुद भूल चुके थे उसी को उन्होंने बता दिया कि हनुमान, तुम्हारा काम तो राम काज के लिए हुआ है। अब जाग गए एक बार तो फिर तो बस हनुमान जी यही कहते हैं, राम काज की ने बिना मोह कहा विश्राम। सो योजन समुद्र लांघने पर उनकी परीक्षा होने लगी। परीक्षा किसने की सबसे पहले? सुरसा ने। सुरसा के बाद सिंहिका ने। सिंहिका कौन? छायाग्राहिणी राक्षसी जिसे कहा जाता है, उसी का नाम सिंहिका है। ये दो तो मिली हनुमान जी को रास्ते में और तीसरी मिली लंकिनी। लंकनी कहाँ मिली? लंका के द्वार पे। तो ये जो तीने, तीनों राक्षसियाँ मिली, ये किसका प्रतीक हैं, क्या दर्शाती हैं, ये बात अब मैं आपके सामने रखूँगा। एक बार व्यक्ति जब ये दृढ़ निश्चय कर लेता है कि मुझे प्रभु कार्य, राम कार्य ही करना है और कुछ नहीं, तो उसके सामने तीन प्रकार की माया आती है। तो तीन प्रकार की माया कौन कौन सी है? सात्विक माया, राजसिक माया और तामसिक माया। ये पूरी प्रकृति ही, पूरा जगत ही, दृश्य जगत, पूरा विश्व, पूरी प्रकृति तीनों गुणों से बनी है, सत, रज और तम से, जिसको कि सात्विक, राजसिक और तामसिक कहा जाता है। तो ये तीन प्रकार की जो माया है, ये भक्त को पकड़ने के लिए, भक्त को बहलाने के लिए, भक्त का मनोबल तोड़ने के लिए उसके मार्ग में अवश्य आती हैं। सब हनुमान जी के ही मार्ग में आई, ऐसी बात नहीं है। ये सब भक्तों के मार्ग में आती हैं। इसलिए अगर आप भक्ति के मार्ग पर चलना चाहते हैं तो इन तीन प्रकार की माया से सजग हो जाएँ और हनुमान के, हनुमान जी के चरित्र से ये सीख लें कि किस प्रकार की माया से किस प्रकार आपको डील करना है, किस प्रकार की माया से आपको किस प्रकार निपटना है। ये हनुमान जी हमें अपने चरित्र से बता रहे हैं। तो सर्वप्रथम आती है कौन? सुरसा। सुरसा कौन? नागमाता। सुरसा नाम अहिन कै माता, पठिन आई कहीं तहीं बाता। किन्होंने भेजी सुरसा माता? <clears throat> नाग माता सुरसा को किसने भेजा? देवन, देवों ने। जात सवन पवन सुत देवन देखा, जाने कहूँ बल बुद्धि विसेखा। देवताओं ने देखा कि कौन? हनुमान जी जा रहे हैं। पवन सुत को जाते हुए देखा और कहा कि इनके बल बुद्धि की परीक्षा कर ली जाए। उनके बल बुद्धि की परीक्षा के लिए उन्होंने भेजा किसको? सुरसा, जो कि नागमाता है, जो अपना मुख बड़ा बड़ा करती जाती है। आपने शायद रामायण सीरियल में या अन्य कहीं और देखा सुना पड़ा होगा अवश्य ही। तो <clears throat> ये क्या है? ये देव माया है। ये जो देव माया है, ये है सात्विक माया। सात्विक माया है ये। हनुमान जी ने सुरसा पर सीधा अटैक नहीं कर दिया, सीधे उसकी गर्दन नहीं उड़ा दी, ऐसा कुछ नहीं किया। क्या कहते हैं? प्रणाम करते हैं जाकर। सुनत बचन कह पवन कुमारा, राम कार कर फिर मैं आऊँ, सीता के सुधि प्रभु सुनाऊं। तब तब बदन पैठियों आई, सत्य को मोहि जान दे माए। प्रणाम करते हुए मस्तक नवाते हुए उनको कहते हैं कि मैं राम काज के लिए जा रहा हूँ, सीता अन्वेषण के लिए जा रहा हूँ। सीता जी की सुधि प्राप्त करके उनके वचन को भगवान श्री राम को देकर फिर मैं खुद ही तुम्हारे मुँह में आ जाऊँगा। ये सिंह का, ये माफ कीजिएगा, ये सुरसा कौन है? सुरसा है सात्विक माया। सात्विक माया से हमें उलझना नहीं चाहिए। जहाँ तक संभव हो सके एक भक्त को सात्विक माया से उलझना नहीं चाहिए, उसको नमस्कार करके दूर से निकलने का प्रयास करना चाहिए। बिना उलझे नमस्कार करके अगर सात्विक माया हमारा पीछा छोड़ दे तो बहुत सुंदर, उससे उलझना नहीं चाहिए जहाँ तक हो सके। लेकिन जब सात्विक माया पीछा ना छोड़े तो फिर फिर आगे क्या हुआ? सुरसा ने अपना मुख फैलाया, उन्होंने सोना, सोलह योजन मुख किया तो उन्होंने फिर बत्तीस किया, बत्तीस का आगे फिर बढ़ता बढ़ता कितना हुआ कौन जानता है। लेकिन हनुमान जी उसे अपनी शक्ति से नहीं जीत पाए। शक्ति से जीत पाए क्या उसे? हनुमान जी ने अपने शक्ति का प्रदर्शन कहाँ, कितना किया वहाँ पर? अपने केवल शरीर को बढ़ाते गए। तो बस जब जाने नहीं दिया, पहले तो उन्होंने कहा कि मुझे जाने दो, बस माता मुझे जाने दो, मुझे राम काज करने दो, उसके बाद मैं खुद ही तुम्हारे मुख में आके घुस जाऊँगा। क्योंकि भक्त को अपने जीवन मृत्यु, अपने शरीर में कोई आसक्ति होती नहीं। जीवन मृत्यु से भक्त को कोई अंतर नहीं पड़ता। तो ठीक है, राम कार्य हो गया तो मृत्यु के मुख में चले भी गए तो कोई अंतर नहीं। हाँ, राम कार्य होना चाहिए। अब हनुमान जी को जो दायित्व मिला है, क्या दायित्व मिला? कर मुद्रिका दे दी भगवान ने, और उनको सीता जी के पास जाना है, सीता जी को भगवान राम का संदेश सुनाना है, और सीता जी के वचनों को भगवान श्री राम को पुनः सुनाकर वो सोचते हैं कि मेरा दायित्व जो है, मेरा जो कार्य है, मेरा जो से मेरी जो सेवा है वो पूर्ण हो जाएगी। उसके बाद मैं इस सिंह का, इस माफ कीजिएगा, सुरसा जो है नागमाता सुरसा, उनके मुख में मैं घुस सकता हूं, कोई अंतर नहीं पड़ता। लेकिन जब ना नहीं जाने दिया तो भगवान जी कहते हैं खा ले फिर मुझे। जब खाने की बात आई तो उसने मुख बढ़ाया और हनुमान जी ने भी अपना शरीर बढ़ाते गए। अंत में हनुमान जी ने क्या किया? शक्ति से नहीं जीता सुरसा को, सुरसा को जीता युक्ति से। युक्ति क्या की आप जानते हैं, बहुत छोटा सा स्वरूप बनाकर सुरसा के मुख में गए और बाहर निकल आए। सुरसा के मुख में जाकर बाहर निकल आए, अत्यंत लघु रूप बनाकर। तो अति लघु रूप पवन सुत लीना, बदन पठई पुनि बाहर आवा, मांगा वेदा ताहि सिरनावा। तो सात्विक माया केवल हनुमान जी को ही नहीं घेरती, आकर हम सब, हम सब भक्तों को घेरती है। भक्ति के मार्ग पर जो भी अग्रसर होना चाहता है, राम काज पर करने के लिए जो भी प्रवृत्त होता है, उसको सात्विक माया आकर घेरती है। देवों की भेजी हुई माया, देवताओं की भेजी हुई माया होती है ये। देवताओं ने ही सुरसा को भेजा था। तो देवताओं की जो माया है, जो सात्विक माया है, उससे हमें शक्ति से जीतने का प्रयास नहीं करना चाहिए, क्योंकि शक्ति से हम देवताओं को नहीं जीत सकते। उनका बल अपार है। एक मनुष्य के, हाँ, कंपेयर करें तो की तुलना में, एक मनुष्य की तुलना में उनका जो माया है अपार है, उसको हम पार नहीं पा सकते।
सात्विक माया को नमस्कार करें, उससे ना उलझें, और अगर उसे जीतने का ही प्रयास करना हो तो शक्ति से नहीं, युक्ति से करें, जैसे हनुमान जी ने किया। फिर भी सिर नवाकर चले गए। क्या? मांगा विदा ताही सिर नावा। अहंकार के साथ नहीं चले गए। हाँ हाँ मैंने तुझे युक्ति से हरा दिया, अब तू भाग जा। ना। क्या किया? निकल, मुख में घुसे, लघु रूप धर के पुनि बाहर आवा, मांगा विदा ताही सिर नावा। सिर ही नवाना चाहिए सात्विक माया को, और युक्ति से इससे पीछा छुड़ा लेना चाहिए भक्त को। उसके बाद उनको सात्विक माया का आशीर्वाद, देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हो गया। अब जब देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हो गया तो राम काज में और किसी प्रकार का ज्यादा देवताओं की तरफ से तो और कोई अब ये विलंब नहीं होना चाहिए, देवताओं की तरफ से कोई रुकावट किसी प्रकार का ऑब्स्टेकल नहीं आना चाहिए, किसी प्रकार की रुकावट नहीं आएगी अब देवताओं से, ऐसा आप मान लीजिए। लेकिन सात्विक माया के पश्चात उनको कौन सी माया आके घेरती है? सिंहिका छाया ग्राहनी राक्षसी। निश्चर एक सिंध में रही करी माया नव के खग गही, जीव जंतु जे गगन उड़ाही, जल बिलोकी तिनके परछाई। गही छाह सक सोना उड़ाई, यही विधि सदा गगन चरखाई। छाया पकड़ लेती थी ये सिंह का छाया ग्राहनी राक्षसी। छाया को पकड़ने से जो उड़ते हुए जीव जंतु थे वो उड़ना बंद करते थे और फिर ये उनको पकड़ के खा लेती थी। हनुमान जी ने क्या किया? यहाँ आकर उसको सिर नहीं नवाया, कहा ये नहीं कहा माता मुझे जाने दे, मैं राम काज करके आऊं फिर तेरे मुख में घुस जाऊंगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं कहा। क्या कहा? कहा ही नहीं कुछ, कोई इंटरेक्शन नहीं, ना कोई नमस्कार, ना सिर नवाया, ना किसी प्रकार का हाँ कोई ललकार, ना कोई हुंकार, कुछ नहीं। तासु कपट कपि तुरत ही चीना, उसके कपट को भगवान हनुमान जी ने पहचान लिया, तुरंत तुरंत पहचान लिया, फटाक से जिसे कह देते हैं, फटाफट पहचान लिया उसे। ताही मारी मारुत सुत बीरा, बार दीपायो पार गयो मति धीरा। पहचाना और मार डाला, और कुछ नहीं किया, कोई अनुनय विनय नहीं, कोई नहीं मैं जाता हूं राम काज करके आता हूं फिर तेरे पास आ... नहीं, किसी प्रकार का अनुनय विनय नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि हनुमान जी जानते हैं कि ये देवों की ये सात्विक माया नहीं, ये तो तामसिक माया है, और तामसिक माया को शीघ्र अति शीघ्र तुरंत ही चीन्हा, तुरंत ही तुरंत फटाक से फटाफट उसे पहचान कर, किसे? तामसिक माया को पहचान कर उसको जड़ से काट देना चाहिए।
तामसिक माया भक्त के लिए सर्वदा त्याज्य है और उसको भक्त जीत सकता है, अपने बल से नहीं, भगवत बल से, भगवत कृपा से भक्त उस तामसिक माया को हटा सकता है अपने मार्ग से। लेकिन कैसे? फटाफट, उससे उलझना नहीं। उलझेंगे तो उसका चिंतन होगा। तामसिक माया का जब चिंतन होगा तो आपको नीचे को ही धकेलेगी। इसलिए तामसिक माया से उलझना नहीं, उसे जल्दी से जल्दी पहचान कर उसको खत्म कर देना है। जैसे हनुमान जी ने सिंह को एक ही हाँ अर्धाली में यहाँ पर बता दिया उन्होंने, ताही मारी मारुत सुत बीरा बारदी पार गए मत धीरा। तुलसीदास जी ने यहाँ पर कोई एक्सप्लेनेशन दी, बस मारा और वारिधि पार चले गए। किसके पार? सागर के पार। मति धीर चले गए। मति धीर कहा उनको, हनुमान जी को। मति धीर जिनमें, जिनकी बुद्धि में धैर्य है, बुद्धि में समता है, वो मति धीर ऐसे हनुमान जी चले गए समुद्र के पार। तुरंत ही पहचान कर किसको? सिंहिका को और उसको मारकर। तो भक्त को सात्विक माया को तो नमस्कार करना चाहिए, उससे उलझना चाहिए, उसे जीतने का प्रयास नहीं करना चाहिए अपने बल से। उसे अगर जीतना ही पड़े, अगर सात्विक माया पीछा ना छोड़े तो बल से नहीं, शक्ति से नहीं, उसे युक्ति से ही जीता जा सकता है। और युक्ति से जीत कर उसका आशीर्वाद प्राप्त करके भक्त को अपने भक्ति के मार्ग पर, रामकाज पर आगे अग्रसर होना चाहिए। और कभी अगर भक्ति के मार्ग पर कभी क्या मिलती ही हैं, सब हमेशा मिलती हैं सिंह राक्षसी हमें, छाया ग्राहिणी राक्षसी, ये वो तामसिक तत्व हैं जो हमें पकड़ लेती हैं। तामसिक माया जो है, ये घोर तमोगुण हमें पकड़कर प्रमादी बना देता है। आलस्य और प्रमाद के कारण क्या होता है, भक्त भूल जाता है कि उसे कहीं जाना भी है। इस सिंहिका के, इस तामसी माया के चुंगल में फंसकर जहाँ है वहीं पर अधोगति को प्राप्त हो जाता है भक्त। भक्ति के मार्ग पर आगे अग्रसर नहीं हो सकता। इसलिए इस तामसिक माया को तो सदा सर्वदा त्यागना ही चाहिए, इसको जड़ से इसका उन्मूलन कर देना चाहिए, ज्यादा उलझना इससे भी नहीं चाहिए। पहचानो और खत्म कर दो। उसके बाद रह गई राजसी माया। राजसी माया लंकिनी है, लंकिनी राजसी माया है। लेकिन लंकिनी के साथ, राजसी माया के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, हनुमान जी कह रहे हैं, वो कल बताएँगे, आज समय हो गया है।
तो आज मैं अपने सत्संग को यहीं पे विराम देता हूँ। कल मिलेंगे तो चर्चा करेंगे कि एक भक्त को राजसी माया के साथ या राजसिक माया के साथ किस प्रकार निपटना चाहिए। और हनुमान जी ने लंकिनी जो कि राजसिक माया को रिप्रेजेंट करती है, जो राजसिक माया की प्रतीक है, किस प्रकार उनसे निपटे, किस प्रकार उनको जीता, उसकी चर्चा कल करेंगे और हनुमत चरित्र के कुछ और परिप्रेक्ष्यों को भी आपके सामने रखने का प्रयास किया जाएगा। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ओम तत्सत्।